तो यार पिछले वीडियो में हम लोग देख चुके हैं कि विलय क्या हो, विलयन क्या होता है और विलयन के प्रकार कितने होते हैं, यानी विलयन और विलयन के प्रकार से रिलेटेड जो भी पॉइंट बन सकते थे वो सब हम पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। आज के इस वीडियो में हम कुछ नए टॉपिक्स को इंट्रोड्यूस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं ये आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से और आपके नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से वैसे भी। तो स्टार्ट करते हैं। जो आज का मेन टॉपिक है वो है विलेयता, solubility. विलेयता क्या होती है? तो अगर मैं इसको नॉर्मली समझाऊं तो आप ऐसे मानिए कि आपने एक कोई भी बर्तन है उस पर कुछ पानी ले रखा है, फॉर एग्जा फॉर अजम्पशन हम मान ले रहे हैं कि एक लीटर पानी ले रखा है। उस एक लीटर पानी में जो मैक्सिमम अमाउंट ऑफ चीनी घोल सकते हो वो एक चम्मच, यानी एक चम्मच से ज़्यादा चीनी उस पानी में हम नहीं घोल सकते। अजम्पशन मान रखे हैं हम ऐसा कि ऐसा है। एक चम्मच चीनी घोल सकते हैं और उसी सेम अमाउंट ऑफ वाटर पे हम दो चम्मच नमक घोल सकते हैं। तो हम क्या बोलेंगे कि भाई नमक की जो घुलने की क्षमता है वो चीनी से ज़्यादा है। तो यही है विलेयता, समझ रहे हो? बस घुलने की क्षमता, इस पॉइंट को पकड़ लीजिए, यही विलेयता है। यानी नमक की जो विलेयता है वहाँ पर चीनी से अधिक है, ये बताएंगे हम। इस चीज़ को थ्योरेटिकली हम जो लिखेंगे उसमें हम लिखेंगे कि किसी पदार्थ की वह अधिकतम मात्रा, मैंने तब भी ये बात, बात बताई थी कि मैक्सिमम अमाउंट जो है वो चीनी का एक चम्मच है। तो अधिकतम मात्रा जो 100 ग्राम विलायक में घुल सकती है, एक रेफरेंस मान रखा है हमने 100 ग्राम, ऐसा कोई निश्चित नहीं है कि आप लोग कुछ और बोल दो, नहीं, 100 ग्राम ही रेफरेंस मान रखा है सब लोगों ने, तो आप इसे 100 ग्राम याद करके चलिएगा। उस पदार्थ की विलेयता या घुलनशीलता कहलाती है। ये बेसिकली डेफिनेशन बनती है। अगला है गैस की द्रव में विलेयता। अलग अलग गैसों की द्रव में विलेयता अलग अलग होती है, है ना। कोई एक उसका हम टर्म नहीं बता सकते कि भाई ये चीज़ है तो यही परिभाषा है, नहीं, अलग अलग गैसों की विलेयता अलग अलग होती है, ये डिपेंड करता है। जैसे O2 है, O2 की ऑक्सीजन की विलेयता जल में कम होती है, जल में कम घुलती है ऑक्सीजन, जबकि HCl हो गया, CO2 हो गया, ये सब जल में अधिक घुलती है। इसका कारण भी आगे आपको बताया जाएगा। अभी के लिए आप ये समझिए कि जिस गैस का अवशोषण गुणांक अधिक होता है उस गैस की घुलनशीलता अधिक होती है। अब अवशोषण गुणांक क्या चीज़ होती है? अवशोषण गुणांक एक फैक्टर है बेसिकली। अगर आप इसे परिभाषा के तहत बताएं तो बताएंगे कि एनटीपी पर किसी विलायक की निश्चित आयतन, एक विलायक का निश्चित आयतन है, जैसे ऊपर हम 100 ग्राम मान, मान के आ रहे थे, यहाँ पर एक निश्चित आयतन है, उस पर जो गैस घुली होती है उसे हम कहते हैं अवशोषण गुणांक। एनटीपी क्या होता है ये पहले भी बताया जा चुका है, नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर, साधारण ताप दाब। गैस की द्रव में विलेयता को प्रभावित करने वाले कारक, अगली जो हमारी टॉपिक है वो यही है कि गैस की द्रव में विलेयता को कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं। पहला जो फैक्टर है वो है गैस की प्रकृति, और इम्पॉर्टेंट फैक्टर है, यानी विलायक से क्रिया करने वाली और आयनों में टूटने वाली गैस की विलेयता अधिक होती है। आयनों में टूटने से मतलब है आयनित होना, जैसे HCl हो गया, आयनों में टूटती है H plus और Cl minus, आपका CO2 हो गया, NH3 हो गया, ये सब आयनों में टूटती हैं। अगर ये आयनों में टूट रही हैं तो विलायक से क्रिया भी करेंगे। क्यों? क्योंकि विलायक जो मेनली हम मानते हैं वो जल मानते हैं, और जल खुद आयनों में टूटता है H plus और OH माइनस में। यही कारण है कि O2 नहीं घुलती है और आपका HCl gas घुलती है जल में। क्यों? क्योंकि HCl आयनों में टूटती है और O2 आयनों में नहीं टूटती है। वही है क्योंकि जल या विलायक से क्रिया ना करने वाली या आयनों में ना टूटने वाली गैस जल में कम घुलनशील होती है और इसीलिए O2 जो है जल में कम घुलती है, ठीक है। अगला जो दूसरा हमारा फैक्टर है वो है विलायक की प्रकृति। ये कुछ कुछ पहले फैक्टर जैसा ही है, यहाँ पर बस आपको थोड़ी सी नई चीज़ इंट्रोड्यूस कराई जाएंगी। जैसे ध्रुवीय गैस ध्रुवीय विलायक में अधिक घुलती है। अब ध्रुवीय का मतलब वही है कि जो आयनों में गैस टूटती है, आयनों में टूटना यानी ध्रुव बन जाना, ध्रुव यानी प्लस और माइनस से मिलके जो बने। तो जैसे एच सी एल गैस है वो एच प्लस और सी एल माइनस में टूटती है तो वो एक ध्रुव बना लेती है, तो वो ध्रुवीय गैस होती है। तो बस वही है, कुछ कुछ पहला ही पॉइंट है पूरा कह सकते हैं हम। अच्छा, अब ध्रुवीय की हम पहचान कैसे करते हैं, ये एक इंपॉर्टेंट नोट पॉइंट आप लिखिए, ध्रुवता की पहचान। उसके लिए आपको पता होना चाहिए कि उसमें एक ध्रुवीय बंध हो, है ना, कोणीय संरचना हो उसकी, असंतुलित उसका स्ट्रक्चर हो, और केंद्रीय परमाणु पर इलेक्ट्रॉन का जोड़ा हो। जो केंद्रीय परमाणु होगा उस पर इलेक्ट्रॉन का, अगर ये आपको चार पॉइंट दिखते हैं तो आप समझ जाइए कि वो जो गैस है या जो विलायक है वो ध्रुवीय है। बेसिकली इतना सब आपको याद नहीं रखना पड़ेगा, आप केवल ये याद रखिए कि आयनों में टूट रहा है या नहीं टूट रहा, बस। इन केस की स्थिति आपको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बनती है कि और दो चार पॉइंट आपको उस पर फैक्ट करने पड़ते हैं। यहाँ पर आपको केवल एक पॉइंट काफ़ी है कि आयनों में टूट रहा है या नहीं टूट रहा। एक इंपॉर्टेंट फैक्टर पर हम लोग चलते हैं, ताप का प्रभाव बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे आपका क्वेश्चन बनेगा निश्चित रूप से। तो ताप के प्रभाव को मैं ऐसे समझा सकता हूँ कि आप एग्जाम्पल लीजिए, आपने एक बर्तन में पानी भर रखा है एक लीटर और आप उसे उबाल रहे हो, ठीक है, तो अब भाप निकल रही है, समझना, आप उसको पंद्रह मिनट तक उबाला आपने तो एक लीटर पानी फॉर एग्जांपल आधा लीटर बचा, भाप के रूप में बाकी उड़ गया। अच्छा, तो जब पानी भाप के रूप में उड़ रहा तो पानी की डेंसिटी कम हो रही, डेंसिटी कम हो रही यानी उसमें घुलने की क्षमता बढ़ रही। भाई भाप के रूप में उड़ रहा है यानी अब डेंसिटी कम है, पहले कोई एक लीटर पानी था उस पर हम दो चम्मच नमक घोल पा रहे थे, अब पानी आधा लीटर बचा तो एक चम्मच नमक घोल पाएंगे, यानी घुलने की क्षमता घली, वो घटी। सिमिलरली यही केस होता है कि अगर कोई भी अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया पता है ना सबको, इलेवेंथ में पढ़ चुके होंगे, जो अभिक्रिया में ऊष्मा उत्पन्न हो। सिमिलरली जैसे भाप हो रही है पानी को गर्म करने में, ऐसी अगर ऊष्मा उत्पन्न हो रही है तो उस गैस की घुलनशीलता ताप बढ़ाने पर घटती है। बस इस दो चीज़ों को आपको रिलेट कर लेना, इन दो चीज़ों को आपको रिलेट कर लेना है, ठीक है ना। और अगर आपकी ऊष्मा शोषी अभिक्रिया यानी जिसमें हीट क्या हो रही है, एब्जॉर्ब हो रही है, अगर हीट एब्जॉर्ब हो रही है यानी कि डेंसिटी बढ़ रही, डेंसिटी बढ़ रही है यानी विलेयता, वो घुलनशीलता भी उसकी बढ़ रही है। ठीक, आराम से समझ आ गया ना, यही है एनिमेटेड कंटेंट। चलिएगा, विलायक में अन्य पदार्थ की उपस्थिति, अन्य पदार्थ की उपस्थिति होने पर गैस की विलेयता घटती है। अच्छा, इसका भी सर फैक्ट बताइए। फैक्ट इसका ये है कि यार आप इसको नॉर्मल एग्जाम्पल लेके मानिए कि एक आपने पेड़, एक अकेला पौधा लगा एक जगह पर, उसी जगह पर आप सिमिल उतने ही जगह पर चार पौधे और लगा दो तो वो अकेला पौधा कम दिखने लगेगा ना। बस वही फैक्ट है यहाँ पर कि अगर आप अन्य पदार्थ और दो चार पदार्थ घोल देंगे तो उस पदार्थ की विलेयता घट ही जाएगी, ठीक है ना।
लास्ट एट लास्ट पॉइंट आपके सामने बनता है दाब का प्रभाव, और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है नॉलेज की दृष्टि से, है ना। ऐसे तो आप बहुत आराम से समझ लोगे कि गैस का दाब बढ़ाने पर विलेयता बढ़ती है, लेकिन क्या इसका बेसिकली यूज़ क्या है? तो यार ऐसे समझो कि जो हमारी कोल्ड ड्रिंक्स की बॉटल आती हैं उन पर जब आप खोलते हो तो आपको झाग निकलता है, ये क्यों होता है? ये इसलिए होता है कि हाई प्रेशर में कार्बन डाइऑक्साइड गैस उसके अंदर बंद की जाती है, सी ओ टू गैस, और वो इसलिए बंद की जाती है जो स्वाद आपको कोल्ड ड्रिंक का मिलता है वो सी ओ टू गैस का ही होता है। तो और वो इसलिए भी की जाती है ताकि ये जो कोल्ड ड्रिंक वगैरह होती है काफ़ी टाइम तक रखी रहती हैं तो उसके टेस्ट में जो ज़्यादा इफेक्ट ना आए, इसलिए सी ओ टू गैस घोली जाती है। तो हाई प्रेशर पर घोली जाती है ताकि तुरंत घुल जाए, ठीक है ना। तो ये एक यूज़ भी है इसका। तो आज की वीडियो में इतना ही हम लोग डिस्कस करेंगे।